sahebganj जिला परिषद अध्यक्ष के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव गिरने से वर्तमान जिला परिषद अध्यक्ष रेणुका मुर्मू की विजय हुई है। बता दें कि रेणुका मुर्मू के खिलाफ 11 जुलाई को मोनिका किस्को के नेतृत्व में जिला प्रशासन को अविश्वास प्रस्ताव का पत्र दिया गया था, जिसमें वोटिंग के बाद जिला परिषद सदस्य मोनिका किस्कू को हार का सामना करना पड़ा।
नियमावली के जो प्रावधान है उसके अनुसार एक बार अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा मतदान होने के बाद अगले एक वर्ष तक फिर से अविश्वास प्रस्ताव नहीं दिया जा सकता है तो एक साल की समय सीमा है।
वहीं अविश्वास प्रस्ताव के बाद से ही ज़िले में राजनीतिक सरगर्मी तेज हो गई थी। वोटिंग के बाद अब इस प्रकरण पर पूर्ण विराम लग गया है। sahebganj से पंकज कुमार, Punjab Kesari टीवी।